हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त Vivek Maheshwari और साइकोलॉजी की पाठशाला में रिसर्च एप्टीट्यूड के डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को हम लोग समझ रहे हैं और आज भी ऐसे ही एक इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट और वो है एक प्रकार जो कि रिसर्च का है और उसे हम कहते हैं अप्लाइड रिसर्च। सोशल साइंस की बात की जाए, आप साइकोलॉजी की बात करें, योग की बात करें, सोशल वर्क की बात करें, सोशियोलॉजी की बात करें, पॉलिटिकल साइंस की बात करें, तो ये रिसर्च बहुत ज्यादा की जाती है। अप्लाइड रिसर्च जिसका हिंदी मीनिंग होता है अनुप्रयुक्त शोध, या हम कहें व्यावहारिक शोध। व्यावहारिक शोध नाम से ही समझ में आता है, व्यवहार में कोई शोध किया जा रहा है, या व्यवहार कहां पर किया जाता है? व्यवहार एक प्रैक्टिकल लाइफ में किया जाता है। इसलिए प्रैक्टिकल लाइफ में जो शोध किए जाते हैं जनरली हम उनको अप्लाइड रिसर्च कहते हैं। लेकिन अप्लाइड रिसर्च के पहले हमने एक टॉपिक डिस्कस किया था बेसिक रिसर्च। आप फंडामेंटल रिसर्च उसको नाम दें, आप प्योर रिसर्च उसको नाम दें, आप मूल शोध उसको कहें। हमने इस टॉपिक पर यह कहा था कि बेसिक रिसर्च का जो पर्पज है वो है किसी भी थ्योरी को फॉर्मुलेट करना, किसी भी सिद्धांत को एस्टैब्लिश करना या नॉलेज को बढ़ाना। लेकिन अप्लाइड रिसर्च में क्या है कि आप रियलिटी टेस्टिंग करते हैं किसी भी थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स की, या हम कहें कि जो सिद्धांत, जो नियम, जो भी थ्योरीज बेसिक रिसर्च के द्वारा बना दी गई हैं, अब आप उसको चेक करते हैं। कहां पर चेक करते हैं? प्रैक्टिकल लाइफ में चेक करते हैं। आप उसको प्रैक्टिकल लाइफ में अप्लाई करते हैं। आप उसको कहें कि आप उसकी रियलिटी टेस्टिंग करते हैं, आप उसको रियलिटी में चेक करते हैं। इसलिए यही है अप्लाइड रिसर्च। हम इसके कुछ कॉन्सेप्ट्स को देखें कि applied research is mainly concerned with description and clarification of problematic situation. कि अप्लाइड रिसर्च सबसे पहली बात क्या है? डिस्क्रिप्शन करता है, वर्णन करता है, क्लैरिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन की जो भी सिचुएशन है, जहां पर प्रॉब्लम है वो क्या है भैया, वो क्या है, हम उसका पहले वर्णन करें और फिर उसको क्लैरिफाई करें। क्लैरिफाई करने का मतलब है कि हर एक बिंदु पर उसको समझें, अच्छा ये सिचुएशन किस तरह से है। और फिर बाद में क्या है, use of theoretical concepts for making prediction and solution, कि हम जो थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स जो हैं उनको प्रिडिक्शन करें, आप उनके सॉल्यूशन की बात करें। किसके लिए? Theoretical concept for making prediction and solution, कि सॉल्यूशन के लिए और पूर्व कथन करने के लिए आप उन थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स को यूज करें।
आपने एक सुना होगा, एक थ्योरी है और उसको कहते हैं लर्निंग की थ्योरी, या एक थ्योरी है जिसको हम कहते हैं प्रैक्टिस की थ्योरी। हम कहते हैं ना practice makes a man perfect. आप अब इस practice makes a man perfect is a principle, is a theory. और अब आप इसको म्यूजिक में यूज करें, रियलिटी टेस्टिंग। आप इसको योग में यूज करें, रियलिटी टेस्टिंग। आप किसी और कोई सब्जेक्ट में यूज करें, रियलिटी टेस्टिंग। बल्कि मैं ये कहूं, मैं बड़ा एक इसको इमेजिन करता हूं, इमेजिन इस तरह से करता हूं कि मैं अपने लगभग दो साल पहले के वीडियोस देखता हूं और आज के वीडियोस देखता हूं। आपने भी गौर किया होगा, दो साल पहले जब मैं वीडियो बना रहा था, ओह कैसे होगा, क्या होगा, मतलब कुछ डर था, फेस पे डर था, मेरे बॉडी एक्सप्रेशन में डर था। लेकिन आज practice makes a man perfect, मैंने उस प्रैक्टिस के प्रिंसिपल को अपने इस रिसर्च में, मतलब कि मैंने इस अपनी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम में कि कैसे वीडियोस बनाए जाने चाहिए, कैसे आप लोगों से बातचीत की जानी चाहिए, कैसे अपनी बात को आपके सामने रखना चाहिए, मैंने इस चीजें सीखी। किससे? प्रैक्टिस से। इससे कहा जाता है practice makes a man perfect की मतलब प्रैक्टिस का एक सिद्धांत है। अब आप दूसरे सिद्धांत की बात कर लें जिसको हम कहते हैं रिवार्ड का सिद्धांत, कि जब किसी व्यक्ति को रिवार्ड मिलता है तो वो काम क्या करता है, बार-बार करता है। अब उस रिवार्ड के सिद्धांत को आप किसी भी जगह यूज कर लें, आप उसको एकाग्रता का सिद्धांत भी समझ सकते हैं कि एकाग्रता का सिद्धांत ये नहीं कि कोई एक ही चीज में एकाग्रता नहीं, हर किसी में आप एकाग्रता से काम करेंगे तब आपको सफलता मिलेगी। प्रिंसिपल बहुत सारे हैं, आप योग के बहुत सारे प्रिंसिपल्स की बात कर सकते हैं, आप सोशल वर्क के बहुत सारे प्रिंसिपल्स की बात कर सकते हैं, आप साइकोलॉजी के बहुत सारे प्रिंसिपल्स की बात कर सकते हैं। उन प्रिंसिपल को आप अपनी लाइफ में अप्लाई करें। बहुत छोटी सी बात है, आपकी जो भी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स हैं, आपकी जो भी डेली रूटीन की प्रॉब्लम है, आप किसी प्रिंसिपल को आप वहां से उठाएं और उस प्रॉब्लम में डाल दें, मतलब कि उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के लिए आप उसको अप्लाई कर दें, वही आपका अप्लाइड रिसर्च है। मैंने अब सेकंड पॉइंट मैंने अभी आपको कहा था reality testing of theoretical concepts. Basic research से, फंडामेंटल रिसर्च से जो भी थ्योरीज डेवलप हुई हैं, जो भी थ्योरेटिकल कॉन्सेप्ट्स आपने डेवलप किए हैं या किसी दूसरे विद्वान ने डेवलप किए हैं, आप केवल उसको क्या करें, आप उसकी रियलिटी टेस्टिंग करें, आप उसको वास्तविकता में जांच परख करें और सैद्धांतिक संप्रत्ययों की वास्तविकता में जांच परख ही अनुप्रयुक्त शोध है, या हम उसे कहें कि वही अप्लाइड रिसर्च है। आप इसको दूसरे तरह से भी समझ सकते हैं, एप्लीकेशन ऑफ साइंटिफिक नॉलेज।
Basic research concern with basic science, कि बेसिक साइंस में जो संबंधित है या बेसिक साइंस से रिलेटेड जो आपके पास जो नॉलेज है, जो प्रिंसिपल्स हैं, आप उस साइंटिफिक नॉलेज को एप्लीकेशन आप अप्लाई करें। और करना किसमें है अप्लाई? बड़ी सिंपल सी बात है, अप्लाइड रिसर्च कहां पर किए जाते हैं? जनरली प्रैक्टिकल प्रॉब्लम के लिए। जनरली आपकी डेली रूटीन में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आप सोसाइटी में जो भी प्रॉब्लम्स दिखाई दे रही हैं, आप उसके लिए क्या कर सकते हैं? आप उस साइंटिफिक नॉलेज जो है उसको आप अप्लाई कर सकते हैं और एक अप्लाइड रिसर्च कर सकते हैं। आप इसको और कुछ कहें, मैंने अभी आपसे कहा था application of fundamental research. Fundamental research में एप्लीकेशन नहीं है। फंडामेंटल रिसर्च में तो क्या है कि साहब ये सिद्धांत है, बस सिद्धांत बन गया, अब ये सिद्धांत काम आएगा या सिद्धांत काम नहीं आएगा, उससे बेसिक साइंटिस्ट को या बेसिक रिसर्च करने वाले विद्वान को कोई मतलब नहीं है। मतलब किसे है? मतलब उन लोगों को है कि साहब जो सोशल साइकोलॉजिस्ट हैं, जो कि कहीं ना कहीं उस फंडामेंटल रिसर्च का एप्लीकेशन करने की बात कर रहे हैं कि साहब वो जो प्रिंसिपल बना है, क्या लॉ ऑफ ग्रेविटी काम आ सकता है क्या, या हम कहें कि लॉ ऑफ एनर्जी काम आ सकता है क्या, किसके लिए? वहां पर क्या लॉ ऑफ ग्रेविटी का या लॉ ऑफ एनर्जी को आप कहीं पर अप्लाई कर सकते हैं क्या, या कितने सारे प्रिंसिपल। आप साइंस के, मेडिकल साइंस के प्रिंसिपल्स की बात कर लें तो मेडिकल साइंस के प्रिंसिपल चाहे वो मेडिसिन से रिलेटेड हो सकते हैं, चाहे वो पैथोलॉजी से रिलेटेड हो सकते हैं या ऑपरेशन से रिलेटेड हो सकते हैं। आप उसको क्या करें, आप केवल और केवल उसको अप्लाई करें, रियलिटी टेस्टिंग करें। Purpose is generalisation of results. ये केवल इसका पर्पस नहीं है, ये तो हर एक रिसर्च का पर्पस है। आप कोई भी रिसर्च उठा लें, आप एक्सपेरिमेंटल रिसर्च उठा लें, आप हिस्टोरिकल रिसर्च उठा लें, आप कोरिलेशनल रिसर्च उठा लें, आप अप्लाइड रिसर्च उठा लें, आप फील्ड स्टडी कर लें, आप लेबोरेटरी स्टडी कर लें, कोई भी रिसर्च करें, जनरलाइजेशन तो करना ही पड़ेगा। आपने जनरलाइजेशन नहीं किया तो आप रिसर्च का जो मेन पर्पस है, अप्लाइड रिसर्च का नहीं, पूरी रिसर्च का मेन पर्पस है जनरलाइजेशन की आपने जो रिजल्ट निकाला है, क्या वो रिजल्ट किसी दूसरे के ऊपर लागू हो सकता है? क्या वो रिजल्ट उन लोगों के ऊपर लागू हो सकता है जिन लोगों से संबंधित वो समस्या है? और इसीलिए यहां भी, मतलब कि अप्लाइड रिसर्च में भी पर्पस है किसका? जनरलाइजेशन का। रिजल्ट के जनरलाइजेशन का एक मेन पर्पस है। इसी उद्देश्य को लेकर भी अप्लाइड रिसर्च किए जाते हैं। फिर implementation of theories in different real life situation. बार बार एक ही बात आ रही है, बार बार ये बात इसलिए आ रही है कि सब अप्लाई करना है। किसको अप्लाई करना है? आप अप्लाई करें किसी सिद्धांत को, किसके लिए? रियल लाइफ सिचुएशन में जो प्रॉब्लम आ रही है। आप उन सिद्धांतों को यूज ही ना कर पाए रियल लाइफ सिचुएशन में कि रियल लाइफ सिचुएशन का जो सॉल्यूशन है वही आपको ना मिल पाए तो फिर तो बेकार है। आप फैमिली की बात करते हैं, फैमिली में बहुत सारी प्रॉब्लम्स आती हैं, पति पत्नी के बीच प्रॉब्लम्स आती है, माता पिता के बीच प्रॉब्लम्स आती हैं, सास बहू के बीच प्रॉब्लम्स आती हैं। क्या यह बताए कि कोई एक व्यक्ति होगा जो कोई एक प्रिंसिपल लाता है, कोई एक सिद्धांत लाता है, और वो सिद्धांत क्या है कि मैं एक एग्जाम्पल आपको दे रहा हूं कि छोटों को प्यार दें और बड़ों को सम्मान दें। बड़ा सिंपल सा प्रिंसिपल है कि छोटों को प्यार दें और बड़ों को सम्मान दें। क्या ये जो प्रिंसिपल है आप रियल लाइफ सिचुएशन में आप अप्लाई कर सकते हैं? आप अप्लाई करके देखें और इसकी रियलिटी टेस्टिंग करें, सॉल्यूशन निकलेगा ही निकलेगा। आप कोई योग के आसन की बात कर लें, योग में प्राणायाम की बात कर लें, आप और योग के किसी और कॉन्सेप्ट्स की बात कर लें, वो कॉन्सेप्ट हैं। हम कहते हैं स्थिरम सुखम आसनम, कि जो शारीरिक मुद्रा है जिसमें स्थिरता रहे और जिसमें सुख का आभास हो वही आसन है। अब वो एक प्रिंसिपल है, वो आसन की संकल्पना है। उस आसन की संकल्पना को आप अप्लाई करें कहां पर? साहब मेरे को कोई दिक्कत है, आसन मेरे ऊपर अप्लाई कर दें। आपको कोई दिक्कत है, आपके ऊपर अप्लाई कर दें। आसन का कोई शारीरिक और मानसिक भी लाभ है, उसके लिए आप अप्लाई कर दें। बड़ी सिंपल सी बात, अगर मैं इस पूरे सेशन को समाप्त करूं तो एक बहुत ही दो लाइन में निकल कर आती है कि थ्योरीज अवेलेबल हैं, प्रिंसिपल्स अवेलेबल हैं, वो बनाए गए हैं, वो बुक्स में हैं। आप उन प्रिंसिपल्स को, उन थ्योरीज को वहां से उठाइए और उठाने के बाद आप रियल लाइफ सिचुएशन में या आप प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स के लिए आप उसको अप्लाई कर दीजिए और अप्लाई करने के बाद जो रिजल्ट आता है उसको आप जनरलाइज कर दीजिए। बस यही है अप्लाइड रिसर्च। आपको अप्लाई करना है। करना क्या है? केवल अप्लाई करना है। किनको? प्रिंसिपल्स को जो एस्टैब्लिश्ड हैं, थ्योरीज को जो एस्टैब्लिश्ड हैं, यही है अप्लाइड रिसर्च। आप उसको फील्ड रिसर्च भी कह सकते हैं। कहीं कहीं पर बुक में कहा गया है कि फील्ड रिसर्च जितनी भी हैं वो अप्लाइड रिसर्च ही हैं। तो ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि पहले हमने बेसिक रिसर्च, फंडामेंटल रिसर्च पढ़ा था और आज हमने अप्लाइड रिसर्च पढ़ा। एक थ्योरी बनाने का काम करता है तो एक थ्योरी को चेक करने का काम करता है, एक प्रिंसिपल को एस्टैब्लिश करने का काम करता है तो दूसरा प्रिंसिपल को रियल सिचुएशन में अप्लाई करने का काम करता है। केवल इतना ही अंतर है। तो आज की कथा, आज की रिसर्च एप्टीट्यूड की क्लास यहीं पर हम समाप्त करते हैं। फिर एक नए क्लास के साथ मिलेंगे कल। भूलिएगा मत, रात को ठीक नौ बजे हम मिलने वाले हैं। Thank you.